Hey everyone, welcome back to my channel. Rohit Shetty के रियलिटी शो Khatron ke khiladi 14 का ग्रैंड फिनाले आज और कल रात साढ़े नौ बजे टेलीकास्ट होने वाला है, लेकिन इससे पहले ही इस शो के विनर का नाम लीक हो गया है। कौन और किस वजह से विनर बना है, ये सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। अ, सो Khatron ke khiladi 14 अब अपने आखिरी पड़ाव पर पहुंच चुका है। शो का फिनाले 28 और 29 सितंबर को टीवी पर टेलीकास्ट होने वाला है, यानी कि आज और कल, जिसको लेकर फैंस में काफ़ी बज़ बना हुआ है। हर कोई ये जानना चाहता है कि आखिर किसने इस शो की ट्रॉफी अपने नाम की है। शो के फिनाले में आलिया भट्ट भी शामिल हुई, जिसके कई प्रोमो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। इसी बीच शो से जुड़ी एक बड़ी हैरान कर देने वाली खबर सामने आ रही है। दरअसल सोशल मीडिया पर शो के विनर का नाम लीक हो चुका है, तो आइए जानते हैं। जी हाँ, ये जानकारी रियलिटी शो के, अ, अपडेट्स देने वाले एक पेज ने शेयर की है। सोशल मीडिया पर जब से ये जानकारी शेयर हुई है, लोगों के बीच काफ़ी बज़ बना हुआ है। इस पोस्ट में विनर का नाम भी रिवील हो गया है। दरअसल टॉप फाइव में शालीन भनोट, Gashmeer Mahajani, Abhishek Kumar, karanveer mehra और कृष्णा श्रॉफ पहुंचे थे। अब खबरों के मुताबिक चार खिलाड़ियों को पीछे छोड़ते हुए karanveer mehra ने शो की ट्रॉफी अपने नाम कर ली है। द खबरी की रिपोर्ट्स के मुताबिक Khatron ke khiladi 14 को karanveer mehra ने जीत लिया है। अब यहाँ कुछ लोगों का मानना है कि ये फेयर हुआ है और कुछ लोगों को लग रहा है कि karanveer mehra, अ, ट्रॉफी के, अ, करीब तो पहुंचे थे, लेकिन ट्रॉफी Gashmeer Mahajani डिजर्व करते थे। वेल दोस्तों, आपको क्या लग रहा है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। खैर, Khatron ke khiladi 14 में karanveer mehra की जर्नी बहुत ही शानदार रही है। वो हमेशा से ही खिलाड़ियों के लिए टफ कॉम्पिटिटर बने रहे। इतना ही नहीं, करणवीर को शो में सबसे कम फेयर फंदा मिला था। इस खबर से एक्टर के फैंस काफी खुश नजर आ रहे हैं। हालांकि सच तो शो का ग्रैंड फिनाले टेलीकास्ट होने पर ही पता चलेगा। बहरहाल 99% श्योर है कि विनर karanveer mehra है। बता दें कि बिग बॉस 17 के बाद अभिषेक कुमार इस शो में नजर आए थे। शो में उन्होंने कई बेहतरीन स्टंट परफॉर्म किए और लोगों का खूब दिल भी जीता था। वहीं जैकी श्रॉफ की बेटी कृष्णा श्रॉफ भी खिलाड़ियों के लिए एक टफ कॉम्पिटिटर बनी रही। हालांकि एक बार वो शो से आउट भी हुई, लेकिन फिर वाइल्ड कार्ड बनकर वापस लौटी और टॉप फाइव में उन्होंने अपनी जगह बनाई। वहीं Gashmeer Mahajani और शालीन भनोट का सफर भी इस शो में काफी खूबसूरत रहा है और लोग ये सोच रहे थे कि हो ना हो Gashmeer Mahajani या शालीन भनोट में से कोई एक विनर बन सकता है, लेकिन इन सब को पीछे छोड़ते हुए karanveer mehra ने ट्रॉफी अपने नाम कर ली है। वेल दोस्तों, आपका फेवरेट प्लेयर कौन था कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। आ, क्या आप खुश हैं karanveer mehra के विनर बनने पर यह भी बताइएगा। साथ ही एक और गुड न्यूज़ है आपके लिए कि karanveer mehra जल्द ही आपको बिग बॉस 18 में नज़र आने वाले हैं, तो अब दिल थाम के बैठिएगा बिग बॉस 18 के लिए। खैर, ऐसे ही और बेहतरीन अपडेट्स के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।